अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब लोग? आज के इस लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब खुशबाश होंगे और इस लेक्चर में एंजॉय करने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आज के इस लेक्चर से हम स्टार्ट करने वाले हैं flask ऐप। flask क्या है? ये एक माइक्रो वेब फ्रेमवर्क है जिसके थ्रू आप वेब ऐप्स बना सकते हैं और इसकी पूरी की पूरी प्ले लिस्ट का लिंक आपके सामने डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, या आप इस प्ले लिस्ट के लिंक को मेरे दाएं या बाएं साइड में ऊपर आई बटन के अंदर देख सकते हैं। तो टाइम ज़ाया किए बिना स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल Installation से हम स्टार्ट करेंगे और इस पूरी प्लेलिस्ट के अंदर मैं आपको सारा का सारा काम वेब ऐप बनाने का यूजिंग python flask कैसे करते हैं वो समझाने वाला हूँ। Let's jump into it. Screen आपके सामने शेयर हो रही है। यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक फोल्डर बना लिया डॉक्यूमेंट्स में जाके flask tutorials का, और इसके अंदर हम अपना सारे के सारा काम करने वाले हैं। अब मैं क्या करूँगा, इस एक फोल्डर को मैं वी एस कोड ओपन करके उसके साथ मैं ओपन कर लूँगा। So this is my Flask folder. मैं यहाँ से हमेशा आपको पता है कि इस तरीके से इसको ओपन कर लेता हूँ। अब हम Installation करेंगे और Installation के लिए जो हम काम यूज़ करने वाले हैं ये आपको भी पता है, हम कोंडा इन्वायरमेंट के थ्रू flask को इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पे मैं न्यू टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ और न्यू टर्मिनल के अंदर आप अगर यहाँ पे देखें, मैं इस जगह से गिट बैश को ले आता हूँ। ठीक है, गिट बैश क्यों, उसके बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ conda activate, so it should work with conda. It didn't work, तो मैं क्या करता हूँ, सेकंड मैं ट्राई करता हूँ, से फॉर एग्जांपल कमांड प्रॉम्प्ट की। मैं जैसे कमांड प्रॉम्प्ट को लेके आता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ कोंडा एक्टिवेट, तो ये भी हमारे पास कोंडा नहीं चला रहा। इसका मतलब क्या है कि अगर मैं यहाँ पे मिनी कोंडा या एनाकोंडा प्रॉम्प्ट लिखता हूँ, then I can run conda environment inside that prompt, और ये कोंडा एनवायरनमेंट मेरे पास टर्मिनल के अंदर एक्टिवेट नहीं है। सो हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से जब भी कोई टर्मिनल हम ओपन करते हैं, यानी कि मैं टर्मिनल पे जाता हूँ, न्यू टर्मिनल की यहाँ पे बात करते हैं, और इस टर्मिनल के अंदर हम अगर कमांड प्रॉम्प्ट, गिट बैश और पावर, पावर शेल को यूज़ करते हैं तो हमारे पास हमारा जो टर्मिनल है वो नहीं स्टार्ट होता। इसलिए हमें यहाँ पे कोंडा एनवायरनमेंट के लिए एनाकोंडा प्रॉम्प्ट जो है वो लेके आना पड़ेगा। एनाकोंडा या कोंडा क्या है, ये आपके लिए बेसिकली एनवायरनमेंट को बनाने का तरीकाकार होता है। एनवायरनमेंट्स क्या होते हैं कि आप डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर्स डिफरेंट जगहों पर रखते हैं। अब इसको मैं बताता हूँ कि आपको इस फंक्शनैलिटी को लेने के लिए क्या करना पड़ेगा। गूगल पे जाना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा mini conda, mini conda anaconda documentation पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आपने क्या करना है, आपने मिनी कोंडा फॉर विंडोज़ या मैक जो भी आपके पास है उसे इंस्टॉल कर लेना है। फॉर एग्जांपल ये मिनी कोंडा विंडोज़ 64 बिट, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ये इंस्टॉल हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है, नेक्स्ट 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 करके, जो मैंने पिछली वीडियोस के अंदर आपको बताया हुआ है। सो मैं क्या काम कर रहा हूँ, मैं यहाँ से टर्मिनल के ऊपर इसे ऑन रखता हूँ। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ कोंडा इन्वायरमेंट लिस्ट, यहाँ से मेरे पास पूरा एनवायरनमेंट आ जाएगा। मेरे पास दो एनवायरनमेंट है, एक python एम एल है एंड दूसरा मेरे पास बेस का एनवायरनमेंट है। अगर मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से करूँ, मैं यहाँ पे कोंडा क्रिएट माइनस एन, यहाँ पे मैं नया एनवायरनमेंट बनाता हूँ flask underscore E N V. क्यों? क्योंकि ये बिल्कुल नई मशीन है जिसके थ्रू मैं काम कर रहा हूँ और आपको सिखा रहा हूँ, इस वजह से, ताकि आप Installation को अच्छे तरीके से देख सकें। बहुत ज़्यादा लोगों को Installation की प्रॉब्लम आ रही है। जैसे मैंने यहाँ पे conda create minus N flask N V दबाया, इससे क्या हुआ, मेरे पास एक नया एनवायरनमेंट एक्टिवेट हो गया, conda activate flask underscore E N V. तो ये मेरे पास एनवायरनमेंट आ गया। अब हमने क्या करना है, इसके अंदर इंस्टॉल करना है कोंडा इंस्टॉल, यहाँ पे मैंने लिखना है python is equal to three point eleven, ठीक है। इसको मैं इंस्टॉल करता हूँ तो ये मेरे पास कोंडा इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे मैंने इसको Installation का यहाँ पे कमांड लिखी तो मेरे पास यहाँ पे python जो है, सॉरी python इंस्टॉल हो जाएगा। मीन वाइल ये मेरे पास जब python इंस्टॉल हो रहा है, you can do what, you can go on Google, यहाँ पे लिख सकते हैं flask. जैसे आप flask लिखेंगे ना तो आपके पास ये वाला flask की एक ऐप ओपन हो जाएगी। तो flask है क्या, ये बेसिकली माइक्रो वेब फ्रेमवर्क है। इसके अंदर आप वेब ऐप्स बना सकते हैं और मिनिमलिस्टिक वे के अंदर आप वेब ऐप्स को बना सकते हैं। दूसरा हमारे पास जो है वो स्ट्रीमलिट, जो मैंने पहले भी बताया, आप स्ट्रीमलिट के थ्रू भी वेब ऐप्स बना सकते हैं। यहाँ पे स्ट्रीमलिट। तो हम क्या करेंगे, अब इस पूरी ट्यूटोरियल सीरीज़ के अंदर हम flask को देखने वाले हैं, ठीक है। जैसे मेरे पास ये python इंस्टॉल हो गया है, अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे करूँगा पिप इंस्टॉल python, या मैं एक और काम कर सकता हूँ, conda install sorry flask minus Y. तो मैंने क्या किया, conda install flask minus Y करने के बाद मैंने कोंडा के थ्रू flask को इंस्टॉल किया। माइनस वाई का मतलब ये है कि मेरे पास ये ऑटोमेटिकली येस हो जाए, यानी कि जब भी ये कोंडा ऑनलाइन इन्वायरमेंट रेपोजिटरी से थ्रू ये flask को देख रहा हो तो मेरे पास flask जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। अब जैसे ये मेरे पास इंस्टॉल होगा, यू कैन सी दैट कि ये हमने एक सेपरेट इन्वायरमेंट के अंदर इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के फ़ौरन बाद हम अपना काम जो है उस पर नज़रसानी करना शुरू कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पे इसे इंस्टॉल किया, मैं कोंडा लिस्ट करता हूँ तो मेरे पास ये सारे के सारे इन्वायरमेंट आ जाते हैं। और इसमें अगर मैं जूम स्क्रॉल अप करूँ तो ये flask भी पड़ा हुआ है जिसका वर्जन है 2.25, ठीक है। या आप अपना वर्जन भी चेक कर सकते हैं, for example flask minus minus version, तो ये आपके पास python three point eleven eleven point eight है, टू पॉइंट टू फाइव जो है आपके पास flask है, फिर टू पॉइंट थ्री पॉइंट एट जो है आपके पास वर्कजियो का है। ये तीन बेसिकली लाइब्रेरीज हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी चाहिए जब भी आपने flask के ऊपर काम करना है। सो, मैं यहाँ पे और भी लाइब्रेरीज इंस्टॉल करता हूँ जो ज़रूरी हैं। Pip install pandas, numpy, matplotlib, plotly, seaborn and then scipy, scikit learn एंड हमारे पास और भी काफ़ी हैं, लेकिन अभी के लिए इतनी ही रन करते हैं because we need these libraries whenever we are working on something. अच्छा, तो यहाँ पे हमारे पास है जी इग्नोर द फॉलोइंग वर्जन्स। किस चीज़ का वर्जन है जनाब ये? ये एक एरर आ रही है, पिप इंस्टॉल, किस चीज़ की एरर है, we have to see that. Matplotlib की डाउनलोड प्लॉटली, ओके प्लॉटली के अंदर एरर है। प्लॉटली को अभी के लिए हम फिर यहाँ से रिमूव करते हैं, बाकी चीज़ों को हम इंस्टॉल करते हैं। फिर एरर आ गई, लेट्स सी अब किस चीज़ की एरर है। पिप इंस्टॉल पांडास, पांडास आप इजीली इंस्टॉल हो रहे हैं। एंड देन इसके बाद हम जो अपनी दूसरी लाइब्रेरीज हैं उनको भी इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं। Hopefully every library will be installed. Yes, pip install numpy and seaborn, ये दो लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं, देखते हैं कहाँ पे एरर आई थी। ये भी ओके हो गई है, मैटप्लॉटलिब भी इंस्टॉल हो गया अगर आप देखें तो, क्योंकि सीबॉर्न की वो बेसिकली डिपेंडेंसी है। तो मैं यहाँ पे पिप इंस्टॉल मैटप्लॉटलिब भी लिखता हूँ, ये देखें पहले से इंस्टॉल है। So the next one was SciPy, ये भी हमारे पास इंस्टॉल हो जाएगी। ऑब्वियसली आपको इंटरनेट अच्छा चाहिए होगा जब आप इन चीज़ों को इंस्टॉल कर रहे होंगे। सो यहाँ पे हमने साइपाई को भी इंस्टॉल कर लिया है। लेट्स सी कि ये हमारे पास किस तरीके से इंस्टॉल होती है। And then we have pip install scikit dash learn, scikit learn को भी हम इंस्टॉल करते हैं। और साइकिट लर्न के बाद हमारे पास I think so most of the libraries have been installed. Plotly को ट्राई करके देखते हैं कि क्या मसला है जी, प्लॉटली क्यों नहीं इंस्टॉल हो रही थी। प्लॉटली ये भी हो रही है, फिर कोई स्पेलिंग की मिस्टेक होगी, but I think, uh, let's see, it's taking a little bit of time but it's fine. जब आप किसी चीज़ को इंस्टॉल कर रहे होते हैं तो आपको थोड़ा सा सब्र व तहम्मुल का मुजाहिरा करना पड़ता है। ओके जी, तो हमारे पास ये लाइब्रेरी इंस्टॉल हो गई हैं। अब हमने क्या करना है, एक और लाइब्रेरी यहाँ पे इंस्टॉल करनी है, पिप इंस्टॉल I P Y kernel को। रीज़न ये है कि कभी-कभी आपको जुपिटर नोटबुक को चलाने की ज़रूरत पड़ जाती है and that is necessary for the kernel kind of work. If you are learning, uh, V S code तो आपको पता होगा ये ज़रूरी है। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास ये जो फोल्डर ओपन हो गया है, इसके अंदर हम देख सकते हैं कि हमारे पास, अ, यहाँ पे ये फोल्डर है जिसका नाम flask हमने रखा हुआ है ऑलरेडी। और इस फोल्डर के अंदर जब भी मैं कोई नया फोल्डर बनाऊंगा तो मेरे पास आ जाएगा। तो मैं ज़ीरो ज़ीरो बेसिक का यहाँ पे पहले फोल्डर बनाता हूँ और आप देखें कि हमारे पास यहाँ पे फोल्डर की स्ट्रक्चर के अंदर ऑलरेडी बेसिक का एक बन गया है, या इसको मैं बेसिक्स बोल देता हूँ just to be on the safe side, basics, ठीक है।
तो मैंने इसको बेसिक्स बोल दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास बेसिक बन गया और ये जो फोल्डर है इसके अंदर हमारी सारी की सारी ऐप्स होंगी। सबसे पहला काम, जब भी आपने कोई आ, काम करना है, ऐप बनानी है, फॉर एग्जांपल इसको मैं बेसिक्स की भी बजाय इसको अगर मैं ज़ीरो वन ऐप का बोल दूँ, ठीक है, ज़ीरो वन ऐप, ऐप, ठीक है, पहली ऐप हमारी, और इसको हम ज़ीरो वन बेसिक ऐप बोल देते हैं, ज़ीरो वन बेसिक ऐप। अब इसके अंदर हम एक python की फ़ाइल बनाएंगे ऐप डॉट पी वाई। ये python की फ़ाइल बनाई, यहाँ से हमारी application development जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ से हम flask का इन्वायरमेंट इंटरप्रेटर को सिलेक्ट कर लेंगे। अब हमने करना क्या है, flask को यहाँ पे रन करना है and then you will see कि हमारे पास चीज़ें जो हैं वो उसी तरीके से रन होना स्टार्ट हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ फ्रॉम flask, ठीक है, इंपोर्ट flask. ये जब हमने इंपोर्ट कर लिया, now the next thing is we need to provide this class name, और ये हमें क्या करता है बेसिकली, ये हमें प्रोवाइड करता है, अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करूं, यहाँ पे app is equal to Flask underscore underscore name हमने लिखा। ये क्या करता है, this creates an instance for the Flask class. Instance क्या करता है, ये बेसिकली हमें बताता है कि आपने करना क्या है। और ये जो है ये अगला काम, ये एक डेकोरेटर है जो हम यूज़ करते हैं टू रन आवर कोड, ठीक है। सो हमने यहाँ पे दो चीज़ें लिखी, पहली चीज़ लिखी app is equal to Flask underscore name. तो बाय the way ये जो लाइट ग्रे कलर में आ रहे हैं ये कमेंट्स हैं and you can change the theme, तो आपके पास ये कमेंट्स भी चेंज हो जाएंगे। अगर मैं थीम में जाऊँ, यहाँ पे कलर थीम के बजाय मैं डार्क विजुअल स्टूडियो की थीम करता हूँ, तो ये आपके कमेंट्स कुछ इस तरीके से नजर आते हैं, ठीक है। सो ये कमेंट है। अब इसके बाद आपने क्या करना है, at the rate app dot route, और जहाँ से राउट करना है वो करंट डायरेक्टरी है, यानी कि जहाँ पे आप मौजूद हैं वहीं पे आपने राउट करना है। और जैसे आप इसको राउट करते हैं, then what you have to do, you have to define कि आपने फंक्शन बनाना है जो आपने रन करना है, ठीक है। ये क्या करेगा, पहला फंक्शन हेलो वर्ल्ड को रन करेगा, और जैसे आप इसे रन कर देते हैं then you have to call the app dot run, यानी कि जब हमारे पास ये पूरी की पूरी एक डेकोरेटर चल पड़ा, एक हमारे पास ये क्लास का इंस्टेंस जो है बेसिकली flask का वो रन कर पड़ा है, and then we have here our function. और यहाँ पे क्या हो रहा है, ये फंक्शन जो है ये बेसिकली क्या बता रहा है, ये करेगा रिटर्न हेलो वर्ल्ड को। और जैसे ये हमारे पास हेलो वर्ल्ड को रिटर्न करेगा, that means अगर हम name is equal to is equal to main ये वाला कमांड लिखते हैं, इसका मतलब ये है कि अगर ये वाला नेम, ये जो हमने क्लास का इंस्टेंस स्टार्ट किया है इज इक्वल टू मेन, अगर ये मेन है then app को रन कर दो, ठीक है। अब यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि हमने ऐप को रन करना किस तरीके से है। यहाँ तक हमारे पास हो गया कि ये एक बेसिक ऐप बनी है which will print out hello world. अब इसको चलाने के लिए क्या करना है, मैं यहाँ पे जाता हूँ, जो हमारे पास पहले से आ, ओके, सो जो हमारे पास यहाँ पे एनाकोंडा प्रॉम्प्ट है इसी के ऊपर हम बात करते हैं, ठीक है। सो, uh, यहाँ पे अब हमने क्या करना है, मैं मिनी कोंडा को दोबारा से ऑन करता हूँ, इसको मैं उस डायरेक्टरी में ले जाता हूँ जहाँ पे हमारे पास ये ऐप है। सी डी डॉक्यूमेंट्स के अंदर है, स्लैश हमारे पास जो उसके आगे डॉक्यूमेंट के अंदर क्या चीज़ है जिसके अंदर हमने सारा एनवायरनमेंट बनाया, flask डॉक्यूमेंट्स एल डी I R. तो यहाँ पे हमारे पास ये वाले flask के ट्यूटोरियल्स पड़े हुए हैं। सो हम क्या करेंगे, सी डी flask tutorials, ठीक है। अब जो हम जहाँ पे मौजूद हैं वो है flask के ट्यूटोरियल्स, ठीक है। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, कोंडा एक्टिवेट करना है अपना एनवायरनमेंट, वो कौन सा है, flask underscore E N V, और हमने फर्दर एक स्टेप आगे जाना है जीरो वन बेसिक के अंदर। तो अब करंटली, करंटली जो हमारा पाथ है वो, वो वाला है जहाँ पे हमारी ऐप पड़ी है। मेरे डॉक्यूमेंट्स के अंदर flask के अंदर ट्यूटोरियल जो है, flask tutorial का फोल्डर, उसके अंदर पहली ऐप है, यहाँ पे हम पहुँच गए हैं। अब इस ऐप को रन कैसे करना है, इसको पहले कंट्रोल एस करके सेव कर लेंगे, फिर यहाँ पे हम लिखेंगे कोई भी कमांड, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ flask रन। मैं सिंपली flask रन रखूँगा तो ये मेरे पास ऐप जो है आपने देखा ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैश डेवलप हो गई और यहाँ पे हमारी ऐप रन कर रही है। मैं कंट्रोल करके इसको जब क्लिक करता हूँ it will open this app. तो ये मेरे पास एक ऐप ओपन हो गई है जिसके अंदर हेलो वर्ल्ड लिखा आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो ऐप्स हैं वो इस तरीके से हम चला सकते हैं, ठीक है, राउट कर सकते हैं। अब पहला तरीका यह है जब मैंने flask रन लिखा। दूसरा तरीका क्या है, मैं यहाँ पे python ऐप डॉट पाई लिखता हूँ। तो इस तरीके से भी आपकी जो सर्वर है वो रन कर जाएगा और आपकी ऐप ये इस तरीके से सामने आ जाएगी, ठीक है। So there are two ways to run the app. पहला तरीका क्या है, flask रन, और दूसरा है python के बाद आप नाम लिख देंगे। ये जो सिंपली ये वाली चीज़ जो आपके सामने आ रही है। सो इस दोनों तरीके से आपके पास ऐप जो है वो रन कर जाती है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप ऐप को रन कर रहे हों तो यहाँ पे आप डीबग इज इक्वल टू अगर ट्रू लिख देते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि डेवलपमेंट के दौरान जब भी आप कोई चेंज करेंगे इनसाइड द ऐप, वो ऑटोमेटिकली आपके पास फाइनल ऐप के अंदर वो काम चल रहा होगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ऐप डॉट पाई को रन करता हूँ और आपने देखा है कि यहाँ पे मैं इसको रन करता हूँ तो ये मेरे पास हेलो वर्ल्ड आ गया, ठीक है। अब अगर मैं इसके अंदर कोई चेंज करता हूँ, hello world how are you, ठीक है, तो मैं यहाँ पे अगर ऐसे लिखता हूँ तो आप देखेंगे कि अगर मैं इसको कंट्रोल एस प्रेस करता हूँ Now you can see कि यहाँ पे कोई इतनी ख़ास चेंज नहीं आई, but if you go back here और इसको रिफ्रेश करते हैं तो आपने जो चेंजेस किए हैं अपनी ऐप के अंदर वो यहाँ पे शो होनी स्टार्ट हो जाएंगी। That is why you need to use this debug is equal to true. अब आपकी असाइनमेंट ये है कि आपने debug is equal to true को हम बंद करके देखना है and then you have to see, see कि ये किस तरीके से हमारे पास काम करते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि आपका डीबग कैसे चलता है। इसके अलावा भी डीबग के पास आप, अ, डीबग के अलावा आपके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन होती हैं विच यू कैन सी कि डीबग क्या है। ये set server will automatically reload for the code changes and show at debugger in case any exception happen. ठीक है, तो अगर यहाँ पे आप देखते जाएँ तो आपके पास बहुत ज़्यादा, अ, डिफरेंट किस्म की चीज़ें कि आप किस तरीके से पैरामीटर्स को लगा सकते हैं। अगर आप होस्ट नेम या कोई भी चीज़ आईपी वगैरह सेट करना चाहते हैं, you can also set 0000, इसका मतलब कहीं पे भी चलेगी। 127.001, इसका मतलब ये होगा कि आप सर्वर नेम वहाँ पे डिफाइन कर सकते हैं, आप अपनी पोर्ट को भी डिफाइन कर सकते हैं। यूजुअली ये सर्वर की टेक्निक्स होते हैं जब आप एक वेब ऐप बना रहे होते हैं। And there are many other things which you can do, जो मैं यहाँ पे अब, अब आपको नहीं बता रहा, लेकिन आने वाले सेशंस के अंदर हम देखेंगे। तो आपने देखा कि इस लेक्चर के अंदर हमने flask को इंस्टॉल भी किया और पहली एक छोटी सी ऐप भी बना के देखी जिसके अंदर हमने चीज़ों को ऐप के अंदर ऐड किया और उनको फर्दर हमने अपनी तरीके से यूज़ किया। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब अगले लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपने flask के थ्रू डिफरेंट ऐप्स बनानी है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया हुआ इस चैनल को, that would be really helpful for us. और इस वीडियो को देखने से पहले जो मैंने आपको बोला था कि पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है और ऊपर आई बटन के अंदर भी है, please explore those thing. See you in the next video.